दोस्तों जैसा कि मैंने आपको पहले ही इन्फर्म कर दिया थे कि फोर्थ मार्च को IPL 2020 की मीटिंग होने वाली है BCCI और सभी आटो ही फ्रेंचाइस के बीच में ओनलाइन मीटिंग होने वाली है लाइम मीटिंग होने वाली है और जिसके लिए काफी बड़े बड़े फैसले लिए जाने वाले है IPL 2020 को लेकर ऐसे में क्या वो बड़े फैसले लिए गए है मीटिंग तो यहाँ पर हो चुकी है चार बड़े फैसले कौन से है वो मैं आपको बताने वाला हूँ फॉर्मेट को लेकर सेड्यूल को लेकर IPL 2020 होने वाला है नहीं होने वाला है सभी ख़वरे यहाँ पर आ चुकी है तो अगर आप भी मेरी तरह एक IPL फैन है IPL को बिसबरी संतियार कर रहे है तो फटाफट अभी इस वीडियो को लाइक कर दे और लेटेस्ट क्रिकेट अपडेट सबसे पहले बाइने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रख ले तो दोस्तो हमें आपर बात कर लेते हैं इस मीटिंग में ऑनलाइन मीटिंग में क्या वड़े फैसले लिये गए है दोस्तों पहला फैसल लिया गया अब वो लिया गया IPL 2020 को ले कर IPL 2020 जो 15 एपरिल के आसपास से सुरू होने वाला था अब यहाँ पर भी यह पोश्ट पॉंड हो चुका है इसके आगे के सक चुका है IPL आपको मई के पहले बीक में होते हुए दिखाई दे सकता है तो IPL 2020 आपको होते हुए दिखाई देगा लेकिन Closed Stadiums में बात कीज़र दूसरे डिसीजन की वो है आपर फॉर्मेट को लेकर फॉर्मेट में बड़ा चिंज किया गया अभी तक आप राउंड राविन और फॉर्मेट में IPL को कंडक्ट होते हुए देखते थे लेकिन अब IPL यहाँ पर कंडक्ट होने वाला है ट्रंकेटेट फॉर्मेट में ग्रुप बाई सिस्टम में जहाँ पर दो ग्रुप में सभी आठवी टेम्स को डिवाइड किया जाएगा जैसा है कि हम पहले 2011 के एडिसन में देख चुके है तीसरा चेंज है वो है आपर सेड्यूल को छोटा करने को लेकर IPL 2020 का सेड्यूल यहाँ पर छोटा होने वाला है यानि मैचेज कम होंगे ट्रंकेटेट मैचेज होंगे डवल हैडर्स चाहता होंगे और कम समय में लंबा IPL होने वाला है बात कीजा चौथे चेंज को लेकर वो है आपर IPL 2020 से नुकसान वीवर्स का सभी आटवी टीम्स की फ्रेंचाइज का और प्राइज मनी भी याँ पर कम होते हुए आपको दिखाई दे सकती है जो फाइनल बिजीता को मिलती थी तो ये चार बड़े फैसले आज की मीटिंग में लिएगा है 24 वार्च की मीटिंग में जो की सबसे पहले आपको हार्स इंडेटेनमेंट की और से अपडेट दे दी गई है अब इंफाउम कर दिया गया है तो अगर आप ऐसी अपडेट सबसे पहले बाइना चाहते है तो फटफल को सब्सक्राइब करके रख ले बले गन पर और पैस करके रख ले अपनी फेवरेट टीम कमेंट बॉक्स में हमें अभी बता दे धन्यवाद